हमने रिल पे सिग्मा क्यारक्ठरस देखने के बाद तुमने इस व्이죠 पकॉड्ट्र की और तुम उन मूवीज को देखना चाहते हो और उन क्यारक्ठर को अपने रिल पे देख देखे ठकचुके हो पर तुमने की मूव्य स्वागत है तुम सब लिकॉरे A.D.Y. मूवीज में आजकी वीडियो में तुम्हें तुम्हें 10-11 मूवीज ऐसी बताने वाला हूं जो कि this SIGMA केरक्टर्स वाली मूवी है उसमें टंहें गलांग उसमें एक से एक सबढ़ी परr वह हैं वह हमारी अमेरीकन साइको पैत्रिक बैटमेन को तुमने अपनी स्سب में अपनेots मे बहुत बाहर्ण देखा वेल यह character का नाम Patrick Batman है जो मैंने तुछ इन्सान को मारता है यह इस कुछ बहुत सारे इंसानों को मार चुका होता है अपने apartment में और वहाँ पर लोगों को रखता है वो तुमारा दिमाग हिला देता है लएक बहुत इखतरनाक चीड जोती इस movie के end में वालग तुम भी सुचोगे कि क्या चीज हुई इस मुवी, मतलब मुझे को समझ में ही नहीं आया क्या चीज हुई, तुम बिल्कुल तुमार एक्षन बिल्कुल यह होगा, तो देखना जरूर इस मुवी को, क्योंकि यह मुवी बहुत ज़्यादा पॉपलर मुवी रही है, यह वाला जो क्यारक्टर है, पैट्रिक बैटमेन, यह भी बहुत ज़्यादा पॉपलर क्यारक्टर हो गया है, क्योंकि यह सिग्मा क्यारक्टर है, यह मुवी पहली बात देखो यार, हिंदीम अवेलिबल नहीं मिलेगी, तुम्हें इंग्लिस में देखना पड़ेगा, त अब हाँ यार, जोन विक एक ऐसा क्यरक्टर है, जोन विक मुवी से, जोन विक यूनिवर्स से, कि भाई इससे तगड़ा क्यरक्टर तुमने जिग्मा नहीं देखा होगा, भाई देखो इस बंदे को एक वाइफ थी, जो की कैंसर के हुजा से मर गई थी, लेकिन यह वाइ इस बंदे ने सिर्फ उस डॉक के लिए उस कुटे के लिए साड़े साथ सो से जादा लोग का मढ़ रखिया, क्योंकि यह उस बंदे को मारने जा रहा था, जिसने उसके कुटे को मारा है, बहुत बड़ा आदमी है, उसने बहुत सारे सीक्योर्टी रखी है, कि वो जॉन व इसके साथ आगे क्या होता है, इसके चार पार्ट्स है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, चारो पार्ट्स देखना, जो चौथा पार्ट्स है, वो 2023 में ही लाँच हुआ है, रिलीज हुआ है, काफी मस्त मूवी है, काफी मस्त चारो पार्ट्स है, जरूर देखना मैंने देखे हैं मुझे काफे ज़्यादा मज़ा आया है अब जो हमारी चौथी मूवी नहीं एक सिरीज है अब एक्चुली में टॉमी सेलबे क्या करता है कि वो एक बिजनस करता है और वोल्ड वार टू के टाइम पे एक सोलजर भी रह चुका है और उसका एक रूल है कि कोई भी अगर मेरे बिजनस में आके दखल अंदाजी करेगा तो उसे नहीं चोड़ेगा चाहे उसे साम, दाम, दन, भिद, कुछ भी अपनाना पड़े हाँ, बहुत तगड़ा केरेक्टर है, टॉमी सेलबे बट यहाँ पे उसे बहुत सारी दिक्क्ते आती है उसका भाई जो है, वो भी थोड़ा साइको टाइप का है लेकिन हमारे टॉमी सेलबे सब कुछ बिलकुल परफेक्ट करता है वो बिलकुल नहीं सोचता, उसका आई कॉंटेक्ट, उसकी बौड़ी लेंगवेज बिलकुल एक सिग्मा केरेक्टर वाली है बलब वो टॉट ओवरॉल एक सिग्मा केरेक्टर ही है और तुम्हें देखने में काफे यादा मजाएगा नेटफ्लिक्स में मिलेगा बट हिंडी में नहीं मिलने वाली स्रीज हिंडी में तुम्हें जॉन विक मिल जाएगी और जोकर मिल जाएगी बट अमेरिकन साइक और पीगी ब्लांडर नहीं मिलेगी आची मूवी है हमारी बैटमैन अब बैटमेन में पुरानी वाली नहीं कहा रहा हूँ जो 2022 में आई हुई है वो वाली बैटमेन अब एक्चुली में बैटमेन का मतलब क्या जो हमें जो पूरी अब जो हमारी नेक्ट मुवी है वो है दा वुल्फ ओफ दा स्ट्रीट अब हाँ इसमें तुम्हें फाइटिंग वाला कोई सिग्मा कैरेक्टर देखने को नहीं मिलता इसमें तुम्हें एक बिजनस सिग्मा कैरेक्टर देखने को मिलता है हमारा main character इसमें एक बहुत ही जादा middle class family से belong करता था और उसे बहुत सारा पैसा कमाना था बट अभी उसकी job भी चली गई है और अभी वो एक stock market action में as a broker काम कर रहा है बट वहाँ पे वो थोड़ा सा सीखता है बिलकुल हमारे 1992 scam वाली series के तरह और उसके बाद वो खुद का अपना एक चार पाज बंदों को लेके छोटी सी organization बना लेता है वो एक illegal stock पे काम करता है और सब के पैसे उसी में भर देता है और खुद एक millionaire बन जाता है अब इसके आगे क्या होता है क्या वो फजता है उसे कैसे पकड़ा जाता है या वो बज जाता है सबसे और कहां जाके रहता है इतना पैसा कमाने के बाद कैसे वो मजे करता है पकडा किस तरह से जाता है ये सब देखने केलिए तो तुम्हें काफे ज्यादा मज़ा आएका और देखना पड़ेगा अब जो नेक्स्ट मूवी है वो है दा बॉइज अब एक्चली ये मूवी नहीं है ये हमारी एक सीरीज है जो कि आमजोन प्राइम पे तुमें देखने को मिल जाएगी अब दा बॉइज में एक नहीं दो नहीं तीन नहीं बलकि दस से भी जादा सिग्मा क्यारक्टरस देखने को मिल जाते हैं होम लेंडर हो गया हमारे और जितने भी दा बॉइज में सारे क्यारक्टरस हो गए वो सब एंड कुछ सूपर हीरो जो समें दिखाए गये हैं क्यार कि यहां पर कंपनी है जो करते हैं कैंसे इसके सूपर हीरो जोऊने कोई गाट वगयर नहीं तो आप होलग इनके इसे में अन्हें पास खत्या है है वो चार बॉइज इंगी कैसे पोल खोलने वाले वो सब देखने में काफी ज़्यादा मजाता है यहां बहुत सारे सिग्मा कैर्टर्स देखने को मिलते हैं जो की काफी तकड़े हैं अब जो हमारी नेक्स्ट मुवी है यह भी एक सिरीज एक्टुली नहीं है उसका नाम है वा वाइकिंग्स में जो यह बंदा है यह चोटे से कभीले को लेकर वार स्टार्ट कर देता है एक बहुत बड़े किंडम पर राजा बन जाता है मतलब यह कैसे होता है इनके बीच के जरनी होती है इस ट्रगल होता है और बहुत तगड़ा देखने को मिलता है जिस तरह से बन चाहिए वह सब देखने में काफे ज़्यादा मजह आता है तो अगर मैं इसे हिस्टोरिकल बोर तो इसका मतलब यह नहीं कि तुम्हें इसमें मजह नहीं आएगा और वह इस्टोरी वाली फील देगा राजा माराजा वाले बिलकुल नहीं प्योर एक्शन वाली फिल गई ह आप एक्चुली में इसमें कहानी दिखाईगी है कि इंसानों ने कुछ रोबोट्स बनाने स्टार्ट करे थे अभी एक टाइम पर रोबोट्स ने इंसानों को रिप्लेस कर दिया है और वहाँ पर हुमनोड्स नाम के हुमनोड्स रेप्लिकेंट्स रहते हैं जिनें बहुत जादा मुश्किल से पहचान जाता है कि वह इंसान है या रोबोट्स है अभी यहाँ पर हमारा मेन केरेक्टर रेइन अल्ट्स जिसमें प्ले किया है वह एक्चुली में उसका नाम जो है और भाई वह बंदा खुद ही नहीं जान पारा कि मैं इंसान हूँ या फिर मैं एक हुमनोड हूँ या फिर मैं एक हुमनोड रेप्लिकेंट हूँ अब वह बंदे को यह जानने होता है और यहा पर बहुत एक बड़ी मिस्टरी होती है जो वह बंदा सौल कर रहा होता है अब मिस्टरी क्या होती है वो तुम में मुवी देख्के ही प्रता लगेगा वो ही यह बहुत जादा ओस्ट है तुम देखके मज़ा या जाएगा अब नेक्स्ट जो हमारी सीरीज है, यह मुवी नहीं है, यह सीरीज है, इसका नाम है डियर डैविल, हाँ इस चस्मे वाले पद्दुर को तुमने बहुत बार अपनी रील्स में देखा होगा, और हस्ते वे मुश्कुराते होगा, यह एक ऐसा बंदा है, वही चस्मा इस वज सकता है, जो कि बिल्कुल फिट है, और उस बंदे को अराम से ठूल चटा सकता है, तो काफी ज़्यादा तगड़ी सीरीज हो जाती है, यह काफी सारे विलंस को मार रहा है, जो कि मतलब सहर में उत्पात मचा रहे हैं, और काफी ज्यादा मज़ा आता है यह देखने में, करने सिरीज जो brag Wars के साथ हैं और जो नाम है नाम हुए ऐली त mysterie स्यभ्याइब जरूने चक्वाइब करना पसंद आइयो वीडिव को लांख कर देना चैनल को subscribe कर देना अपने दोस्केसान ऺड़ी जो कि सिग्मा है एंड हां दे हे L 不 मज़ा आएगा काफी ज्यादा मज़ाएगा मिलता हो तुमसे नेक्स वीडियो में सब्सक्राइब कर लेना चानल को जरूर भूलना माते है।